Hey guys welcome back to my channel. तो आज के इस वीडियो में आपके लिए रिव्यू लेके आया हूँ हेलो वॉच थ्री का। इस स्मार्ट वॉच के अंदर आपको 2.04 इंचेस का AMOLED display प्रोवाइड किया हुआ है, उसी के साथ कॉलिंग फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। और सबसे अच्छी बात यह है कि इसके अंदर आपको फोर जी का स्टोरेज भी देखने को मिल जाता है। तो सबसे पहले अगर बात करें इसके बॉक्स की, तो प्लेन सा वाइट कलर का बॉक्स है, लुकिंग वाइज बहुत ज़्यादा यूनिक एंड प्रीमियम दिख रहा है। बाकी इसको ओपन करके चेक करते हैं। इसको ओपन करते ही सबसे पहले यहाँ पे आपको हेलो वॉच लिखा हुआ है एंड यहाँ पे यूज़र मैनुअल प्रोवाइड की हुई है, इसको पढ़ के सारी इन्फॉर्मेशन समझ सकते हो। उसके बाद यहाँ पे स्टेप्स वगैरह प्रोवाइड किए हुए हैं, तो स्टेप्स को निकाल लेते हैं। ओके, सो यहाँ पे एक ही स्टेप्स है, तो यहाँ पे आपको इस टाइप से स्टेप्स देखने को मिल जाएंगे। क्वालिटी अच्छी खासी लग रही है। बाकी यहाँ पे स्मार्ट वॉच देखने को मिल जाएगी कुछ इस तरीके से। एंड उसके बाद यहाँ पे चार्जिंग केबल प्रोवाइड की हुई है। इसके अंदर true wireless charging cable provide की हुई है, आप देख सकते हो कोई भी मैग्नेटिक पिंस नहीं है, यानी कि 100% वायरलेस चार्जिंग केबल देखने को मिल जाएगी, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। एंड इसके ऊपर आप इस टाइप से वॉच को प्लेस करके आराम से चार्ज कर सकते हो। बाकी एक बार वॉच के अंदर स्टेप्स को इंस्टॉल करके देखते हैं। तो यहाँ पे इस तरीके से आराम से इंस्टॉल हो जाएंगे इसके स्टेप्स। एंड सबसे अच्छी बात यह है कि इस वॉच के अंदर लॉकेबल स्टेप्स का फीचर है, यानी कि एक बार स्टेप्स को इंस्टॉल कर दो फिर इधर उधर ये कहीं पे भी नहीं होंगे, क्योंकि ये लॉक हो जाता है। यहाँ पे ये लॉक हो जाते हैं यहाँ से। तो ये वाले जो बटन्स है ये डमी नहीं है, रियल में वर्क करता है। बाकी यहाँ पे एक बार वॉच को ऑन करके चेक करते हैं। ओके, सो ये वॉच विद इन सेकेंड्स ऑन हो चुकी है। सबसे पहले अगर बात करें build quality and first impression की, तो वैसे तो इस वॉच के अंदर आपको पूरा प्लास्टिक बिल्ड देखने को मिलेगा, but quality wise high quality plastic use किया हुआ है। बाकी फर्स्ट इंप्रेशन में काफ़ी सही लग रही है ये स्मार्ट वॉच, काफ़ी हद तक एप्पल वॉच अल्ट्रा से इंस्पायर्ड है, क्योंकि यहाँ पे आप इसके जो बटन्स वगैरह के प्लेसमेंट देखोगे तो same to same Apple watch ultra जैसे हैं। एंड इसके अंदर ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का भी फीचर है, आप देख ही सकते हो, यहाँ पे टाइम आ रहा है। बाकी यहाँ पे जो थ्री बटन्स दिए हुए हैं ये तीनों ही वर्क करते हैं, आप देख सकते हो। बाकी यहाँ पे स्पीकर इस साइड में प्रोवाइड किया हुआ है, इस साइड में माइक्रोफोन है एंड यहाँ पे क्राउन वर्किंग रहने वाला है इस वॉच के अंदर। इस बटन को प्रेस प्रेस करके यहाँ पे आप जो ऐप्स वगैरह है वो ओपन कर सकते हो, ये भी वर्क करता है। तीनों ही बटन इसके अंदर वर्क करते हैं। बैक साइड में यहाँ पे स्टेप्स को लॉक करने के लिए यहाँ पे दिए हुए हैं। उसी के साथ यहाँ पे बैक साइड में कुछ सेंसर्स है जिनकी बात अपन वीडियो में आगे करेंगे। बाकी यहाँ पे अगर बात करी जाए डिस्प्ले की, तो इस वॉच के अंदर 2.04 इंचेस का AMOLED display प्रोवाइड किया हुआ है। डिस्प्ले सच में काफी ज्यादा बड़ा है दूसरी स्मार्ट वॉचेस से कंपेयर करो तो।
बाकी यहाँ पे AMOLED Display है तो डिस्प्ले की क्वालिटी टॉप नॉच रहने वाली है। एंड अच्छी बात यह है कि इसके अंदर सिमेट्रिकल बेजल्स प्रोवाइड किए हुए हैं। आप देख सकते हो यहाँ पे बिल्कुल सिमेट्रिकल बेजल्स है एंड उतने ज़्यादा विजिबल नहीं होते। ब्लैक कलर में कोई वॉच फेस लगाओगे तो बिल्कुल भी विजिबल नहीं होंगे। तो एक तरीके से कह सकते हैं कि इसके अंदर H to H display provide किया हुआ है। तो यहाँ पे ये सभी वॉच फेसेस है। इनबिल्ट कुछ six to seven watch faces आपको देखने को मिल जाता है। बाकी अगर आप चाहो तो एप्लीकेशन से और भी वॉच फेसेस इसके अंदर इंस्टॉल कर सकते हो। सेकंड हैंड्स की मूवमेंट भी स्मूथ है, ये चीज़ बताती है कि डिस्प्ले की क्वालिटी कितनी अच्छी है। उसके बाद यूआई की बात करें तो नीचे की तरफ स्वाइप करके यहाँ पे आप जो नोटिफिकेशंस वगैरह है वो सब चेक कर सकते हो। राइट की तरफ स्वाइप करके यहाँ पे आपको रिसेंट एप्लीकेशंस मिल जाएंगे। ऊपर की तरफ स्वाइप करके यहाँ पे कंट्रोल पैनल प्रोवाइड किया हुआ है जहाँ पे बैटरी परसेंटेज शो हो रहा है। उसी के साथ यहाँ पे और भी बहुत सारे ऑप्शन है, तो इन सभी को आप अपने हिसाब से आराम से एक्सेस कर सकते हो। एंड इस तरह स्वाइप करके यहाँ पे आपको कंपोनेंट्स देखने को मिल जाएंगे। ये सभी कंपोनेंट्स आप आराम से एक्सेस कर सकते हो। बाकी अगर इस बटन को प्रेस करोगे तो यहाँ पे जो ये सभी ऑप्शंस है ये देखने को मिल जाएंगे। और अगर आप चाहो तो इस बटन पे कस्टमाइज भी कर सकते हो कि आपको कौन सा ऑप्शन चाहिए। बाकी यहाँ पे क्राउन को प्रेस करते ही एप्लीकेशंस वगैरह आ जाते हैं, तो यहाँ पे क्राउन को रोटेट करके एप्लीकेशंस वगैरह को आराम से एक्सेस कर सकते हो। और दो बार अगर इसको अपन प्रेस करते हैं तो यहाँ से मेन्यू चेंज नहीं होता है, तो यानी कि अपन को सेटिंग्स से जाके ही चेंज करना पड़ेगा। एक बार मैं आपको मेन्यू स्टाइल्स बता देता हूँ इस वॉच के। तो यहाँ पे ऐप व्यू करके ऑप्शन है सेटिंग्स के अंदर, तो यहाँ पे total two menu styles provide किए हुए हैं, एक है ग्रिड व्यू और एक है लिस्ट व्यू। तो अभी अपन ने लिस्ट व्यू देखा था, तो एक बार ग्रिड व्यू देख लेते हैं। आप देख सकते हो इसके अंदर एप्लीकेशंस वगैरह काफ़ी प्यारे दिख रहे हैं and close to Apple Watch है। तो यहाँ पे आप क्राउन को रोटेट करके जूम इन और जूम आउट भी कर सकते हो कुछ इस तरीके से। बाकी यहाँ पे स्मूथनेस की बात करें तो डिस्प्ले बहुत ज़्यादा स्मूथ है, ज़ीरो परसेंट लैग्स है इस वॉच के अंदर, ऐसा कह सकते हैं। तो इसके अंदर एप्लीकेशन काफ़ी अच्छे दिखते हैं, बट अभी आपको समझाने के हिसाब से मैं एक बार लिस्ट व्यू ही कर देता हूँ। तो लिस्ट व्यू के अंदर इस टाइप से दिखेंगे एप्लीकेशंस। बाकी अगर बात करें बैटरी बैकअप की तो इस वॉच के अंदर 350 टू 400 mAh बैटरी है एंड इसके अंदर आपको थ्री टू फोर डेज का बैटरी बैकअप आराम से देखने को मिल जाएगा। तो चलिए अब एक काम करते हैं, एक एक करके इस वॉच के एप्लीकेशंस वगैरह चेक कर लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे स्पोर्ट्स मोड प्रोवाइड किए हुए हैं काफ़ी सारे, तो ये सभी आप आराम से एक्सेस कर सकते हो। वॉकिंग अपन सबसे पहले ऑन करके देखते हैं। तो यहाँ पे आपको ये सभी इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाएगी, calories burn, beats per minute और स्पीड, और ये सभी आप देख सकते हो। तो पेडोमीटर की एक्यूरेसी वैसे इसके अंदर अच्छी खासी आती है एंड अच्छी बात यह है कि यहाँ पे आपको ये सभी ऑप्शंस देखने को मिल जाता है। आप इसको लॉक कर सकते हो, प्लस यहाँ पे ऐड पे क्लिक करके कोई और टास्क भी कर सकते हो। तो ये चीज़ मेरे को काफ़ी अच्छी लगती है इस वॉच की। फिलहाल के लिए मैं इसको एंड कर देता हूँ।
तो स्पोर्ट्स मोड ये सभी देखने को मिल जाएँगे। उसके बाद यहाँ पे स्पोर्ट्स रिकॉर्ड का ऑप्शन है, जिसके अंदर आपके कितने स्टेप्स वगैरह है, वो सभी आप आराम से रिकॉर्ड कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे हार्ट रेट का ऑप्शन प्रोवाइड किया हुआ है तो हार्ट रेट को अपन एक बार चेक कर लेते हैं। हार्ट रेट सेंसर इस वॉच के अंदर वर्क करता है या फिर नहीं करता है। तो यहाँ पे फ़िलहाल कैलकुलेट हो रहा है। यहाँ पे अभी तक कोई रीडिंग नहीं आई है। आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा आ चुका है please adjust the wearing position और एयर के अंदर ये वॉच कोई रीडिंग शो नहीं करती है एंड इसकी एक्यूरेसी को मैंने कंपेयर करने के लिए ऑक्सीमीटर से कंपेयर करके देखा था। रिजल्ट्स इसके 70 टू 80 परसेंट तक आते हैं तो इतनी एक्यूरेसी आप इससे एक्सपेक्ट करके चल सकते हो। बाकी यहाँ पे आपको और भी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, जैसे कि resting heart rate walking heart rate तो ये सभी कंटिन्यूसली बेसिकली आपकी हार्ट रेट जो है वो मॉनिटर करती रहती है ये स्मार्ट वॉच और आपको एक्यूरेटली डेटा शो कर देगी। बाकी एप्लीकेशन के अंदर आपको प्रॉपर ग्राफ्स के अंदर डेटा भी शो हो जाएगा। उसके बाद है यहाँ पे SpO2 sensor and SpO2 sensor को चेक कर लेते हैं एक बार। यहाँ पे कोई dedicated red light sensor provide नहीं किया हुआ है तो SpO2 को लेके मैं इतना श्योर नहीं हूँ और इसकी एक्यूरेसी भी इतनी कुछ खास नहीं आती है। बट हाँ एक चीज़ कहनी पड़ेगी कि इसके अंदर एनिमेशंस काफ़ी अच्छे शो होते हैं। क्लोज टू एप्पल वॉच है। एप्पल वॉच के अंदर भी सेम इसी टाइप के एनिमेशन शो होते हैं। तो एनिमेशन अच्छे शो हो रहे हैं, पर एक्यूरेसी नहीं है इसकी अच्छी। उसके बाद स्टेप काउंट और यहाँ पे आपको सारा ग्राफ के अंदर प्रॉपर डेटा देखने को मिल जाएगा। तो ये सभी आप आराम से यहाँ से एक्सेस कर सकते हो। कंपास इस वॉच के अंदर प्रोवाइड किया हुआ है तो कंपास को आराम से यूज़ कर सकते हो एंड ये फीचर भी मेरे हिसाब से यूजफुल हो सकता है आपके लिए। उसके बाद यहाँ पे स्लीप मॉनिटर प्रोवाइड किया हुआ है एंड इसके अंदर भी 70 टू 80 परसेंट तक एक्यूरेसी आ जाती है एंड अच्छे से वर्क कर लेता है। उसी के साथ यहाँ पे आपको प्रॉपर ग्राफ्स के अंदर भी डेटा देखने को मिल जाएगा और जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में कहा था कि ये कॉलिंग वॉच रहने वाली है तो इसके अंदर डायलर और ये सभी देखने को मिल जाएँगे। यहाँ पे इस साइड में आपको स्पीकर और इस साइड में माइक्रोफोन प्रोवाइड किया हुआ है तो आप कॉल्स वगैरह आराम से अटेंड कर पाओगे। नेक्स्ट यहाँ पे कॉल रिकॉर्ड्स का ऑप्शन है तो इसके अंदर आपको सारे रिकॉर्ड्स वगैरह कॉल लॉग्स बेसिकली देखने को मिल जाएँगे। उसके बाद है कॉन्टैक्ट्स और आप फ़ोन से कनेक्ट करके कॉन्टैक्ट्स वगैरह आराम से सिंक कर सकते हो इस वॉच के अंदर। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे कैलेंडर का ऑप्शन प्रोवाइड किया हुआ है। कैलेंडर के अंदर आप आराम से डेट वगैरह सेट कर सकते हो। उसके बाद है वेदर वेदर के अंदर आप देख सकते हो कि एनिमेशंस वगैरह काफ़ी अच्छे शो हो रहे हैं और ये सभी आप आराम से यहाँ से एक्सेस कर सकते हो। उसके बाद है रिमोट कैप्चर वाला फीचर तो यहाँ पे आप वॉच से बेसिकली अपने फ़ोन के जो इमेजेस होते हैं वो ले सकते हो। उसके बाद है म्यूज़िक प्लेयर वाला ऑप्शन, आप चाहो तो जो अपने फ़ोन का म्यूज़िक है उसको प्ले पॉज भी कर सकते हो, कंट्रोल कर सकते हो बेसिकली। और इसके अंदर जो फोर जी बी आपको इनबिल्ट स्टोरेज प्रोवाइड की हुई है उसकी मदद से आप इसके लोकल म्यूज़िक के अंदर आप बहुत सारे सॉन्ग्स वगैरह स्टोर करके रख सकते हो। अब सवाल ये उठता है कि इसके अंदर सॉन्ग्स कैसे स्टोर करें, तो उसके लिए आपको पीसी या फिर लैपटॉप से कनेक्ट करना पड़ेगा और एक ऑप्शन और है, फ़ोन से कनेक्ट करके एप्लीकेशन के थ्रू भी सिंक कर सकते हैं, वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बता दूँगा। बाकी आप इसके अंदर सॉन्ग्स वगैरह स्टोर करके आराम से सुन सकते हो लोकल म्यूजिक, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। Plus T W S pairing वाला भी ऑप्शन है इसके अंदर, इस चीज़ का ध्यान रखना। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे वॉइस असिस्टेंट का फीचर है, उसके बाद है पोजीशन, तो ये बेसिकली जीपीएस वाला फीचर है जो कि इसके एप्लीकेशन से कनेक्ट करके आप यूज़ कर सकते हो। उसके बाद है ब्रीथ ट्रेनिंग, एंड इसके अंदर एनिमेशन काफ़ी अच्छे शो होते हैं। इसके हिसाब से ब्रीथ करोगे तो आपको हेल्थ बेनिफिट्स मिल सकते हैं। उसके बाद बेसिक फीचर है जैसे कि अलार्म एंड स्टॉप वॉच, तो ये सभी आप अपने हिसाब से एक्सेस कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे आपको कैलकुलेटर देखने को मिल जाएगा, कैलकुलेशंस वगैरह आराम से कर सकते हो। उसके बाद है ऐप सेंटर, तो ऐप सेंटर चेक कर लेते हैं। ऐप सेंटर के अंदर बेसिकली आपको बहुत सारे गेम्स देखने को मिलेंगे, तो ये सभी गेम्स आप खेल सकते हो। ये कुछ बहुत इंटरेस्टिंग सा गेम है। उसके बाद है एयरप्लेन वाला गेम, तो ये सभी गेम्स खेल के आप टाइम पास कर सकते हो। हैमस्टर भी इसके अंदर है, 2048 है, और ये सभी गेम्स है। साउंड रिकॉर्डिंग का भी फीचर है, ई बुक का भी फीचर है जो कि आप ऐप से सिंक करके यूज़ कर सकते हो। एंड ये एक ऐसा फीचर है जो कि दूसरी वॉचेस के अंदर देखने को नहीं मिलता है, तो ये एक यूनिक फीचर है। उसके बाद है photo album, and four G B जो स्टोरेज है ना उसके अंदर आप फोटोज़ वगैरह भी स्टोर कर सकते हो। ऐप से आप जो फोटोज़ वगैरह है वो इसके अंदर ऐड कर सकते हो। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बता दूंगा कि ऐप से किस तरीके से आप सॉन्ग्स और फोटो वगैरह इस वॉच के अंदर डाल सकते हो। बाकी यहाँ पे आप फोटोज वगैरह भी देख सकते हो इस वॉच के अंदर। एंड ये फीचर भी सारी वॉचेस के अंदर नहीं होता, ये एक यूनिक वॉच है। और उसके बाद यहाँ पे टाइमर का ऑप्शन है, फिर है raise to wake, find my phone, उसके बाद है ब्राइट स्क्रीन टाइम, उसके बाद है बिजनेस कार्ड। बिजनेस कार्ड के अंदर व्हाट्सएप और इंस्टाग्राम के क्यूआर कोड्स आप लगा सकते हो। उसके बाद है मैसेजेस, जिसके अंदर आपको फ़ोन के नोटिफिकेशन वगैरह देखने को मिल जाएंगे। एंड यहाँ पे उसके बाद ऑप्शन प्रोवाइड किया हुआ है इंस्टाग्राम, फेसबुक, ट्विटर, व्हाट्सएप, तो इन सभी एप्लीकेशंस के जो नोटिफिकेशन है रेस्पेक्टिवली इनके अंदर देखने को मिल जाएंगे। तो ये सभी नोटिफिकेशन आप एक्सेस कर सकते हो। फिर है इसके एप्लीकेशन का क्यूआर कोड, इस क्यूआर कोड को स्कैन करके इसका एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हो। एंड लास्ट में यहाँ पे सेटिंग्स प्रोवाइड की हुई है। सेटिंग्स के अंदर पहला ऑप्शन है नोटिफाई का, तो नोटिफिकेशंस वगैरह अगर आपको चाहिए हो तो इसको ऑन कर देना। उसके बाद है जनरल, जनरल के अंदर यहाँ पे आपको बेसिक से फीचर मिलेंगे और यहाँ पे आपको एप्लीकेशन का क्यूआर कोड प्रोवाइड किया हुआ है and bed bed side clock mode provide किया हुआ है। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे डू नॉट डिस्टर्ब मोड है, ब्राइटनेस एंड डिस्प्ले वाला फीचर है एंड यहाँ से आप ब्राइटनेस वगैरह एडजस्ट कर सकते हो। रेज टू वेक गेस्चर वाला फीचर है, प्लस यहाँ पे स्क्रीन ऑफ टाइम वाला फीचर है। उसके बाद यहाँ पे ऐप व्यू मैं आपको बता चुका हूँ। एक्शन बटन के अंदर जाके आप सिलेक्ट कर सकते हो कि आपको कौन सा एप्लीकेशन ओपन करना है इस बटन के थ्रू, तो वो आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। उसके बाद है साउंड वाला फीचर, और अच्छी बात यह है कि इस वॉच के अंदर आप पासवर्ड भी लगा सकते हो, तो पासवर्ड लगाने का फीचर मिल जाएगा जो कि मुझे काफ़ी अच्छा लगा। उसके बाद है एस ओ एस सेटिंग्स, उसके बाद है बैटरी, यहाँ पे आपको बैटरी कंजम्पशंस के लेवल देखने को मिल जाएंगे, तो ये सभी आप एक्सेस कर सकते हो। स्लीप मॉनिटरिंग वगैरह है।
उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे है स्पोर्ट्स मोड, फिर है हार्ट रेट, फिर है फिटनेस। तो इनसे रिलेटेड आपको जो सेटिंग्स होती है ना वो देखने को मिल जाती है। तो ये सभी आप अपने हिसाब से सेटिंग्स चेंज कर सकते हो। तो ये सभी फीचर्स है बेसिकली इस वॉच के अंदर। कंक्लूजन की बात करें तो इस वॉच को मैं आपको 100% रिकमेंड कर सकता हूँ, काफ़ी अच्छी वॉच है। एंड यस, इसके अंदर कुछ कुछ ऐसे फीचर्स है जो कि आपको दूसरी वॉचेस के अंदर देखने को नहीं मिलते हैं। AMOLED Display प्लस इसके अंदर जो फोर जी बी की स्टोरेज है उसके अंदर आप फोटोज़ देख सकते हो, वो भी इसका यूनिक फीचर है। प्राइसिंग की बात करें तो इसका प्राइस है अभी फिलहाल three thousand rupees. Urban store India की वेबसाइट पर अवेलेबल है, तो वहाँ से अगर आप चाहो तो परचेज कर सकते हो। Buying link प्रोवाइड कर दूंगा डिस्क्रिप्शन में। सो होपफुली आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर से करना। मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।